हाई गाईज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nested if statement की nested if statement का मतलब होता है एक if statement के अंदर जब आप दूसरा if statement लिखते हैं तो उसे हम लोग कहते है nested if statement या फिर if statement को nesting करना syntax लिखिया है डारेक्ट इसका if condition block of statement इस if के लिए यह आपने statement लिखा देन इसी if के अंदर आपने एक और if लिख दिया और इस if का यानि की हमारा जो second if है उसका आपने block of statement लिखा देन एक और if देन इसका block देन एक और if देन इसका block and rest of the code ठीक से समझे है इसको क्या क्या हुआ है देखिए यह वाला if का इतना सारा child है यानि की block of statements है यह वाला if का यह वाला सिर्फ एक है और यह हमारा एक अलग code है यानि कि अगर number से हम लोग देखें तो यह हमारा one number पर है यह हमारा two पर है और यह हमारा three पर है यह हमारा हो जाएगा one point one यह इसको हम के लोग किया सकते हैं one point true और यह हमारा हो जाएगा one point two point one और यह हमारा और यह हमारा one point three 3.1 मैं आपकोन इंडेक्स की तरह हूँ इंडेक्स जो बुक में इंडेक्स रहता है उस नंबर सिस्टम से बता रहा हूँ ता कोज अच्छे से समझ माँ है तो कहने का मतलब यह है कि यह और यह सेम लेवल पर है इस कंडिशन पर जो डिपेंड करता है वह है इतना कोड तो यह कंडिशन अगर ट्रू होगा तो इतना कोड एक्जिक्यूट हो सकता है हो सकता है क्यों क्या रहा हूँ विकॉस अंदर में और वी इफ है तो अगर यह कोड ट्रू होता है तो एक तो यह रन पहले करेगा उसके बाद एक और एक और यह कंडिशन ट्रू होगा तो यह एक्ज execute नहीं करेगा इस condition पर इतने सारे statements depend कर रहे हैं बट इसके अंदर भी if है और इस condition पर यह depend करेगा इस पर यह depend करेगा अगर यही false हो जाता है तो इतना code आपका execute नहीं होगा बलकि यह next इस code में चलाएगा अभी अगर यह true होगा यह वाला तो यह run करेगा और यह किसी code पर depend नहीं करता है किसी condition पर depend नहीं करता तो यह तो run करेगा यह करेगा hopefully बहुत easy सा concept है nested if का तुम समझ माग गया हो चले इसका एक बार practical example देख लेते हैं एक छोटा सा example देखेंगे हम लोग if 5 is greater than 2 then print एक और में लिए देता हूँ यहाँ block option बना जैते हैं इसको print greater than 2 उसके बाद इसके अंदर में एक और इफ लिखूंगा तो पहले में indent कर लेता हूँ अगर ऐसे run करेंगे तो आपको error मिल जाएगा so select किया एक बार tab प्रेस किया तो हमें हमारा यह जो है इसके अंदर मांग है हम लोग नहीं colon मिस किया यह colon देना so यह हम लोग नहीं लिख दिया अभी is if condition पर depend कर रहा यह दोनों अगर यह true होगा तभी यह execute होगा अभी अगर हम लोग इसको save करेंगे और अभी इसको run करेंगे तो हमें यह यह दो चीजें run कर दिखाए देंगे because यह true है और यह दोनों code इस condition पर depend है तो यह true है तो यह दोनों code हमारा execute कर हमें दिखाए देता है अभी इसके अंदर एक और if लिखेंगे यानि कि यह जो हमारा if है इसके अंदर if लिख रहे हैं देखिए इस if के अंदर ये भी है ये भी है और अभी जो if लिख रहे है ये भी है so condition यहाँ पर हम लोग लिखेंगे मैं इस बार parenthesis देखर लिख रहा हूँ जिसे को पता चले है कि आप parenthesis भी देख सकते हैं then print 6 is greater than 2 इससे हम इसको हमें डवल कॉट के अंदर में लिखना है डवल कॉट या सिंगल कॉट का आप यूज कर सकते हैं so ध्यान रहे कि यह जो statement है यह इसका child होनेगा if का is if का तो आपको यहाँ indent करना है उसके बाद एक नीचे एक और code लिख देता हमें rest of the इसको हम लोग यहाँ ल पहले जब यह execute होगा तो यह पहले check करें कि क्या हमारा condition यह true है तो 5 बड़ा है दो से हां यह true होगा तो यह सारे code execute होगे यहां से यह तक पहले यह execute होगा तो हमें यह मिल ग्रेटर फिर यह और एक्जीकूट हुआ तो इससे में मिल यह 5 is greater than 2 यह code execute होगा यह भी condition लिए इसके अंदर का code execute हो याने कि यह वाला और आपको 6 is greater than 2 दिखाए देता है यह वाला तो execute होगा है यह किसी condition पर depend नहीं करता है जिससे आपको यह दिखाए देता है अभी assume कीजिए कि यह condition हमारा true है बट यह हमारा false हो गया इस case में क्या होगा save किया save करने के बाद इसको उन्लों करेंगे इस condition में क्या होता है एक बश्य देखिए पहले यह चेक करेगा तो यह हमारा true आएगा तो यह इतना code execute होगा यह execute होगा तो हमें मिल गया greater जब यह execute होगा तो हमें मिल गया 5 is greater than 2 अब जब यह execute हो रहा तो यह condition अपना चेक कर रहा है कि क्या 6 चोटा है दो से नहीं यह हमारा यह false होगा तो यह वाला code execute नहीं हुआ यह execute नहीं हुआ इसलिए आपको यहां पर उस card put देखने को नहीं मिल रहा है तो यह तो execute होगा ही तो इस case में इसको run करते हैं इस case में सिर्फ आपको rest of the code ही output में दिखाए लेगा because जब यह check करेगा तो यह f आएगा यह यह false हो जागा यह condition तो इतना code आपका execute नहीं होगा बल्कि कि डारेक्ट यह code execute होगा और आपको rest of the code सिर्फ देखने को मिलेगा अभी एक और condition देखिया मान लीजिए कि यह वाला हमारा false है बट यह हमारा true है 6 greater than 2 जो कि true है तो इस case में भी अगर हम लोग run करते हैं इसको तो हमें सिर्फ rest of code दिखाई देगा क्यों और कैसे देख लीजिए जब यह हमारा false हो गया तो इसके अंदर का कोई code और चेक ही नहीं होगा एक्जेक्ट ही नहीं होगा तो अब यह यह true हो यह false हो इससे कोई लिए न देना नहीं है यह F हो गया मतलब इसके अंदर का code पूरा का पूरा हमारा skip डारेक्ट यह एक्जेक्ट होगा और हम यहां rest of code देखने को मिलता है तो यह हमारा nested if statement इसमें भी आप यूजर डिफाइंड कर सकते हैं आप A, B, C, D, चार वेरिवल्स ले लिजिए और एक एक करके सवे में यूजर से इंपूट लिजिए और इसको बहतर तरीके से सजा कर लिखिए आपका code बढ़िया से इसी कूट होगा और आप इसको ऐसे टास्क कर सकते हैं अगर आपकी मलजी है तो यूजर से कैसे इंपूट लेना है nested इसको ऐसे इसको बाद आपकी में आपकी में यूजर से घर पिर शाय को खोगए!